राम राम दोस्तों, नींबू के पौधे में ज़्यादा फूल, ज़्यादा फल और साथ ही साथ फूल झड़ने की समस्या, फल झड़ने की समस्या आपके पौधे में आती रहती है। या फिर बहुत से किसान भाई ऐसे हैं जिनके नींबू के पौधों में फूल ही नहीं आते, फूल तो आते हैं लेकिन फल नहीं बन पाते। उसके लिए आप आज हम इस छोटी सी वीडियो में मात्र डेढ़ से दो मिनट की वीडियो में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहें। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे खेतीबाड़ी और बागवानी संबंधित विभिन्न प्रकार की वीडियो आपको मिलती रहें हमारे चैनल के माध्यम से। ये आप हमारा नींबू का पौधा देख सकते हैं, इसमें इस समय flowering भी आ रही है, फल भी इसमें लगे हुए हैं और छोटे फल हैं, कंची के आकार के फल हैं। साथ ही साथ हमारा ये बारहमासी जो कागजी नींबू का पौधा आप देख सकते हैं, इसमें साल के बारह महीना आपको जो नींबू के फ्रूट मिल जाएंगे, नींबू इसमें मिल जाएंगे। तो इसके लिए आपको छोटा सा स्टेप करना है, साल में दो बार अपने पौधे की निराई गुडाई करें, सड़ी हुई गोबर की खाद डालें, साथ ही साथ सरसों का, सरसों की खली का उपयोग आप अपने पौधे में करें। उसी के साथ साथ एक बेसिक बात हम जो जनरली आपको बता रहे हैं, आपका पौधा जो स्ट्रेस में नहीं जाना चाहिए, उसको समय समय पर आप सिंचाई करते रहें। साथ ही साथ उसमें एक स्प्रे करना है आपको। आप स्प्रे लगभग साल में चार से पाँच बार उसका कर सकते हैं। जैसा सागरिका का स्प्रे आप अपने पौधे पर करते रहें, पौधे की बढ़वार नियमित रूप से बनी रहेगी और साथ ही साथ आपके पौधे में फूल व फल झड़ने की समस्या भी नहीं आएगी। तो यदि ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों।